हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन class 2nd की Term 2 का chapter 4 पढ़ेंगे। अब chapter 4 का आपका नेम क्या है? MEASUREMENT। अब आपको क्या करना है? MEASUREMENT पढ़ेंगे। तो MEASUREMENT क्या होती है? देखो दो मेज़र होती है, एक होती है मीटर में और एक सेंटीमीटर में। मतलब आपको लेंथ क्या करना है, आपको मेज़र करना है। तो वो कैसी होती है? मीटर में और सेंटीमीटर में। अब 1 मीटर इक्वल टू कितना होता है? 100 सेंटीमीटर। कितना होता है? 1 मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर। अब जो मीटर है, मीटर को आपको कैसे शो करते हो? एम से। शॉर्ट का जो एम होता है ना, उससे आपको मीटर शो करना है। देन फिर क्या है? सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर को कैसे शो करोगे आप? सी एम, सेंटीमीटर। मतलब आपकी दो मीजर है, दो लेंथ होती है, एक मीटर और सेंटीमीटर। फिर for MEASUREMENT of smaller length centimetre scale is used. जब आपको कोई स्मॉल लेंथ आपको मेज़र करनी होती है तो आप उसका का-, कैसे नापते हो? आप उसको सेंटीमीटर से शो करते हो। कैसे नापते हो? सेंटीमीटर में। अब जैसे आपने स्केल देखी होगी तो स्केल जो छोटी स्केल होती है वो 15 सेंटीमीटर की होती है। स्केल तो सबने देखी है, इस टाइप से स्केल होती है ना। तो स्केल में 0 से जो 1 चीज़ होती है वो क्या होती है? सेंटीमीटर। तो जो 1 पे आती है तो उसको क्या बोलते हैं अपन? 1 सेंटीमीटर। फिर 2 से आती है तो 2 सेंटीमीटर, 3 से आती है तो 3 सेंटीमीटर, देन 4 सेंटीमीटर, ऐसे 15 सेंटीमीटर की एक स्केल होती है। तो अब आपको यहाँ पे क्या बता रखा है? इरेजर आपको मेज़र कर रहा है। तो जो इरेजर है अगर उसको आप मेज़र करते हो तो कितना सेंटीमीटर का होता है? 2 सेंटीमीटर का। ऐसे ही यहाँ पे आपको क्या करना है, को-, यहाँ पे एक ट्री दे रखा है। कौन सा ट्री दे रखा है? कोकोनट ट्री। तो आपको कोकोनट ट्री की आपको लेंथ मेजर करनी है। तो देखो ये शॉर्ट था, अब लेकिन ट्री तो कितना बड़ा होता है, तो आपको ट्री काय में मेजर करना है, उन्होंने मीटर में मेजर करना है। काय में मेजर करना है? मीटर में। तो 1 मीटर इज इक्वल टू कितना होता है? 100 सेंटीमीटर। तो जो आपकी जो स्केल थी, जो इरेजर था, उसको 2 सेंटीमीटर आया, और जो आपका कोकोनट ट्री था उसको कैसे शो करा अपन ने? मीटर से। तो उसको कितना आया? 6 मीटर आया। कितना आया? 6 मीटर। अब जैसे देखो ये स्केल आपको मैंने बता दिया, स्केल में आपको कैसे शो करना है सेंटीमीटर। तो स्केल में क्या शो होता है? सेंटीमीटर शो होता है। अब आप height of my dining table is centimetre. अब जो डाइनिंग टेबल होती है उसकी हाइट को मेज़र करना है, तो ये डाइनिंग टेबल इस टाइप से होती है और उसको काय में मेज़र करना है? सेंटीमीटर में। तो ये पूरी डाइनिंग टेबल कितने सेंटीमीटर की होगी? इतनी ऊंची होगी तो बताओ कितनी सेंटीमीटर की होगी? Height of my dining table, आपको डाइनिंग टेबल की क्या करनी है? हाइट। तो अब थोड़ी सी डाइनिंग टेबल क्या ऊंची तो हो गई इसे, तो अगर अपन स्केल से उसको मापेंगे तो पूरी स्केल कितने की होती है? 15 की होती है। फिर उससे अगर और नापेंगे तो ऐसे आपको क्या है सेंटीमीटर में नापना है। तो अभी अपन को हाइट इतनी कंफर्म तो पता नहीं होगी, आप अगर आप डाइनिंग टेबल नापोगे तो फिर भी अगर अपन यहाँ पे लिख देते हैं तो जो अपनी जो डाइनिंग टेबल होगी वो अपन यहाँ पे कितना मान लेते हैं? 90 सेंटीमीटर। कितना मान लेते हैं? 90 सेंटीमीटर। अब height of my refrigerator, refrigerator यानी क्या होता है? फ्रिज। अब फ्रिज की भी हाइट क्या में नापना है? सेंटीमीटर में नापना है। तो फ्रिज की हाइट को भी अगर आप सेंटीमीटर में नापोगे तो ये यहाँ से यहाँ तक कि फ्रिज की हाइट कितनी हो जाएगी, अपन मान लेते हैं यहाँ पे फोर्टी सेंटीमीटर कितनी हो जाएगी? फोर्टी सेंटीमीटर अब माई हाइट is आपकी हाइट नापनी, वो भी काय में नापनी है? सेंटीमीटर में। तो अब आप एक एक स्केल देके अगर अपनी हाइट नापोगे तो आपको नापनी तो वो भी आपकी हाइट कितनी होगी? फोर्टी से फिफ्टी सेंटीमीटर होगी। कितनी होगी? फ्रिज इतनी तो होगी ना आपकी हाइट तो कितनी होगी? अपने यहाँ पर लिख लेते हैं फोर्टी टू सेंटीमीटर। अब length of my pencil box, अब आपका जो पेंसिल बॉक्स है उसकी लेंथ मेजर करनी है, वो भी क्या में करनी सेंटीमीटर में। अब पेंसिल बॉक्स तो क्या होता है ना, एक स्केल जितना बड़ा होता है स्केल से या फिर थोड़ा सा बड़ा, तो आपका जो पेंसिल बॉक्स है वो कितने का हो जाएगा? ट्वेंटी सेंटीमीटर। आया आपको समझ में? अब आपको ये ऐसे ही करना है। Thank you and have a nice day.